अफीम उत्पादक किसानों को पोस्ता दाना के अच्छे भाव मिल रहे हैं। व्यापारी अच्छी क्वालिटी का पोस्ता खरीदने में उत्साह दिखा रहे हैं। इसका कारण केंद्र सरकार द्वारा टर्की के पोस्ता के इंपोर्ट पर रोक लगाना है। देसी पोस्ता के प्रति किलो भाव में दो साल में सत्रह सौ रुपये का उछाल आया है। 2019 में टर्की इंपोर्ट बरकरार था, तब देसी पोस्ता तीन सौ रुपये किलो था। इसके बाद इंपोर्ट पर रोक लगाई गई। वर्ष 2020 में भाव नौ सौ रुपये किलो पहुँचे। इस साल भाव में ग्यारह सौ रुपये का उछाल आया है और दो हजार रुपये किलो हो गए हैं। शुक्रवार को सप्ताह के अंतिम दिन मंडी में अच्छी क्वालिटी का पोस्ता दो लाख रुपए प्रति क्विंटल व्यापारियों ने खरीदा है। इस साल इंपोर्ट पर रोक बरकरार रहने से भाव ढाई लाख रुपए क्विंटल तक जाने की संभावना है। वहीं व्यापारी जनवरी में केंद्र सरकार द्वारा टर्की इंपोर्ट खोलने की संभावना जता रहे हैं। इससे देसी पोस्ता के भाव में डेढ़ लाख रुपए तक की गिरावट आ सकती है। देश में सबसे अधिक पोस्ता नीमच कृषि मंडी में नीलाम होने आता है। नीमच मंडी से पोस्ता के भाव में गिरावट या बढ़त तय होती है। अगस्त और सितंबर में नीमच मंडी में व्यापारियों की हड़ताल के कारण पोस्ता की नीलामी बंद रहने से भाव सोलह सौ रुपये किलो थे। अक्टूबर में हड़ताल खत्म हुई तो पोस्ता की नीलामी शुरू होने पर भाव एक लाख सत्तर हजार रुपये क्विंटल तक रहा है। उपज की आवक बढ़ने से व्यापारियों ने नीलामी में भाग लेना शुरू कर दिया है। उच्च क्वालिटी के पोस्ता में तीस हजार रुपये क्विंटल की बढ़ोतरी हुई है। भाव दो लाख रुपए क्विंटल तक पहुंच गए हैं। पिछले सप्ताह आखिरी दिन 22 अक्टूबर को मंडी में 400 बोरी से अधिक की आवक रही। न्यूनतम भाव एक लाख इकतीस हजार और ऊंचे में दो लाख रुपए क्विंटल रहा। कई किसान उपज नहीं बेच सके थे। मंडी व्यापारियों के अनुसार भाव में लगातार बढ़ोतरी की संभावना रहेगी। मंडी व्यापारी के अनुसार देश में दो साल पहले 2019 में टर्की से 18,000 टन पोस्ता बेंगलुरु व दिल्ली के व्यापारियों के पास पहुंचा था। इसके बाद केंद्र सरकार ने इंपोर्ट पर रोक लगा दी थी। देसी पोस्ता 2019 में 6000 टन, 2020 में 9000 टन, 2021 में 6000 टन पोस्ता दाना देश के प्रमुख व्यापारियों के पास पहुंचा है। दो साल पहले आया टर्की के पोस्ता का स्टॉक खत्म होने से व्यापारियों ने खरीदना शुरू कर दिया है। अब स्टॉक खत्म हो गया है तो देसी पोस्ता दाना की मांग बढ़ गई है। इससे भाव में उछाल आया है। देश में सबसे अधिक पोस्ता दाना की मांग पश्चिम बंगाल में रहती है, जहां प्रति माह 300 टन पोस्ता दाना की खपत होती है। नीमच के व्यापारियों द्वारा सबसे अधिक पोस्ता पश्चिम बंगाल भेजा जाता है, जहां हर सब्जी की ग्रेवी में इसका उपयोग होता है। दीपोत्सव के समय देश के अन्य राज्यों में भी पोस्ता की डिमांड रहती है। सभी तरह की ब्रांडेड कंपनियों द्वारा ठंडाई पोस्ता से बनाई जाती है।